Hello everyone, IITian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 18 December के लिए बेस्ट 5 Intraday Trading के Stocks की लिस्ट, जिनके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आपको एंट्री कहां पे करनी है, टारगेट क्या लगा के रखना है और स्टॉप लॉस क्या रखना है। तो ये मेरी रिसर्च के हिसाब से होगा, आपको खुद से रिसर्च करनी है और फिर ही आपको किसी प्रकार का ट्रेड है वो प्लान करना है। अब अपन आगे चलते हैं और देख लेते हैं कि कौन-कौन से Stocks हैं। लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लेना है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट मिलती है और साथ में आप अपने ट्रेड के बारे में हमसे डिस्कस कर सकते हो। कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल हम फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जो सबसे पहला स्टॉक है वो है टाटा कम्युनिकेशन। टाटा कम्युनिकेशन के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी एक तेजी बनी थी, उसके बाद में ये जाकर के अपसाइड में गया और वापस से इसके अंदर करेक्शन हुई। ठीक है, करेक्शन के अंदर आप देखोगे तो ये वाली जो एक लाइन है इसका यहाँ पे सपोर्ट मिला और ऊपर जाने के बाद में यहाँ पे इसने क्या किया है, एक रेंज फॉर्मेशन किया है और उसका ब्रेकआउट दिया है। अब अगर ये अपसाइड में यहाँ पे निकलता है तो ये वाले जो टारगेट है उनकी तरफ जाने वाला है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको 1820 का जो लेवल है वहां पे आपको एंट्री करनी है और टारगेट आपको Intraday के लिए 1840 का टारगेट लगा के रखना है और 1851 का दूसरा टारगेट लगा के रखना है। स्टॉप लॉस इसके अंदर आपको 1809 के ऊपर लगा के रखना है। इस स्टॉक को आप यहाँ पे स्विंग ट्रेड के लिए भी यूज कर सकते हो। मैंने स्विंग ट्रेडिंग के अंदर भी इस, इस स्टॉक को है वो चुना है, तो वहां पे भी आप यूज कर सकते हो। सेकंड नंबर का जो स्टॉक है वो है हमारा kpr mill. kpr mill के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे जैसे कि हमने बात कर रखी थी, इसके अंदर यहाँ पे ये वाला एक हॉरिजॉन्टल लाइन का सपोर्ट है और ये ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है। ठीक है, दोनों सपोर्ट मिल रहे हैं। यहाँ पे भी थोड़ा सा रेंज बना करके इसने ग्रीन कैंडल फॉर्मेशन किया है और अपर साइड, अपर साइड में निकलने की कोशिश की है। तो यहाँ से ये अगर हाई निकालता है, ठीक है, जो कि 848 का होगा, इसको निकालता है तो आप इसके अंदर एंट्री कर सकते हो। और जो टारगेट है वो 858 का पहला टारगेट लगा के रखना है, 863 का दूसरा टारगेट लगा के रखना है। स्टॉप लॉस इसके अंदर आपको यहाँ पे, मैं Intraday का जो स्टॉप लॉस है वो आपको 15 मिनट पे चल के हम डिसाइड कर लेते हैं कि आपको Intraday का स्टॉप लॉस है वो कहाँ पे लगा के रखना है। तो इसका जो एंट्री पॉइंट है एट, यहाँ पे 1848 का है, ठीक है, 1848 का यहाँ पे है, तो यहाँ पे आप लगा के रख सकते हो स्टॉप लॉस। ये वाला जो पॉइंट है 1833, इस पॉइंट को आप स्टॉप लॉस के तरीके से यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे क्योंकि वो, वो एक ब्रेकआउट था और ब्रेकआउट के अंदर अगर वापस आ जाता है तो इसके अंदर कुछ और डिसाइड हो सकता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है।
इसके बाद में जो थर्ड नंबर का स्टॉक है वो है GAEL, ठीक है, गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट। इसके अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे ये वाले स्विंग है वो निकालने के बाद में एक हॉरिजॉन्टल लाइन का रेजिस्टेंस था, उसको भी इसने निकाल दिया है। हॉरिजॉन्टल लाइन का रेजिस्टेंस हम देखें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ये पहले का हाई था और यहाँ पे इसने ब्रेकआउट दे दिया है। इसको भी आप स्विंग के लिए यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर ये ऊपर के अंदर निकालता है, लेवल है 406 का, उसको निकालता है तो आप एंट्री कर सकते हो। 410 का पहला टारगेट, 415 का दूसरा टारगेट लगा के रखना है और आपको इसके अंदर स्टॉप लॉस है वो 399 का लगा के रखना है। तो ये हमारा सेकंड नंबर का, सॉरी थर्ड नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो फोर्थ नंबर का स्टॉक है वो है अडानी पावर। Intraday के अंदर इसके अंदर भी काफी अच्छी मूवमेंट है वो मिलती है अपसाइड और डाउनसाइड दोनों में। लेकिन इसके अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे ये अपसाइड दिखाने के बाद में थोड़ा स्विंग लिया, जैसे कि ये इसकी फितरत है, ठीक है। जैसे यहाँ पे ऊपर जाने के बाद में थोड़ा स्विंग लेकर के ऊपर गया, यहाँ पे अगर बड़ी वेव को देख सकते हो तो यहाँ पे एक स्विंग लेकर के ऊपर में गया। तो इसी प्रकार से यहाँ से यहाँ तक का इसने क्या लिया है, स्विंग लिया है। अब ऊपर के अंदर जाने के लिए तैयार है। तो यहाँ पे डे हाई निकलता है, अगर day high four, sorry five forty seven का निकलेगा तो आपको एंट्री कर लेनी है। टारगेट आपको 554 का पहला लगा के रखना है और दूसरा टारगेट 560 का लगा के रखना है। स्टॉप लॉस आपको इसके अंदर 540 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारा फोर्थ नंबर का स्टॉक हो गया। इसके बाद में जो लास्ट नंबर का स्टॉक है वो है IDFC, ठीक है। ध्यान रखना idfc first bank नहीं बोल रहा हूं, उसके अंदर भी आप देख सकते हो अच्छा स्टॉक है, लेकिन IDFC limited की मैं बात कर रहा हूं। यहां पे आप देख सकते हो कि ये वाली ट्रेंड लाइन है, इसको ये सपोर्ट के जैसे मान रहा है और अब यहाँ पे ऊपर के अंदर ये वाला जो रेजिस्टेंस एरिया था इसको ये क्रॉस करके ऊपर जा चुका है। तो यहाँ पे भी अगर डे हाई निकलता है जो कि यहाँ पे 127.5 का लेवल है, इसको अगर ये निकालता है तो आप इसके अंदर एंट्री कर सकते हो। टारगेट आपको 129 का पहला का पहला लगा के रखना है और दूसरा जो टारगेट है वो 130.5 का दूसरा टारगेट लगा के रखना है। इसके अंदर आपको स्टॉप लॉस 126.5 के ऊपर लगा के रखना है। तो ये हमारे बेस्ट 5 Intraday stocks की लिस्ट हो गई, जिनके अंदर आपको मैंने लेवल्स बता दिए हैं कि कहां पे आपको ट्रेड प्लान करना है। तो आशा करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.